Hello everyone, welcome back to VIP Topper Classes. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल में अंतर। ये question class twelfth board exam के लिए चैप्टर वन से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यदि ये क्वेश्चन बोर्ड एग्ज़ाम में नहीं भी आता है तो आपको ये पता होना चाहिए स्थिर वैद्युत बल क्या होता है, गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, क्योंकि इसका उपयोग पूरे ट्वेल्थ क्लास के सारे चैप्टर्स में किया जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम देखेंगे स्थिर वैद्युत बल क्या कहलाता है। तो स्थिर वैद्युत बल में आप फर्स्ट पॉइंट यही लिख देंगे कि दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल स्थिर वैद्युत बल कहलाता है, जो कि हमने कूलाम के नियम में पढ़ा था कि दो आवेशों के बीच लगने वाला आकर्षण या प्रतिकर्षण बल, वह वहाँ पर कूलाम के नियम में स्थिर वैद्युत बल ही था। ठीक है, अब देखते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। गुरुत्वाकर्षण बल जो है दो पिंडों के बीच लगने वाला केवल आकर्षण बल होता है, उसमें प्रतिकर्षण बल नहीं होता है। ठीक है, अब सेकंड पॉइंट है कि स्थिर वैद्युत बल का मान आवेशों के बीच के माध्यम पर निर्भर करता है। जैसे कि यदि वायु या निर्वात है तो उसका मान अलग होगा, यदि कोई माध्यम रख दे तो उसका मान अलग होगा। ठीक है, गुरुत्वाकर्षण बल में हम देखेंगे कि इस बल का मान पिंडों के बीच के माध्यम पर निर्भर नहीं करता है। ठीक है, अब थर्ड पॉइंट हो जाएगा कि स्थिर वैद्युत बल यह बल प्रबलतम होता है और गुरुत्वाकर्षण बल यह बल दुर्बलतम होता है। ठीक है, इन दोनों में अंतर पढ़ना इसलिए भी ज़रूरी है कि इनमें बहुत सारी समानताएं भी हैं, जिसके कारण यदि आपके ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि कहीं पर स्थिर वैद्युत बल है या गुरुत्वाकर्षण बल है तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए अब हम इनकी समानताएं भी देख लेते हैं। तो स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल में समानताएं में फर्स्ट पॉइंट हम देखेंगे कि स्थिर वैद्युत बल यह बल बलों के व्युत्क्रम वर्ग नियम का पालन करता है और गुरुत्वाकर्षण बल भी बलों के व्युत्क्रम वर्ग नियम का पालन करता है। ठीक है, सेकेंड पॉइंट हो जाएगा कि स्थिर वैद्युत बल निर्वात में भी लगता है और गुरुत्वाकर्षण बल भी निर्वात में लगता है। ठीक है, थर्ड पॉइंट है कि स्थिर वैद्युत बल एक संरक्षी बल है, अतः इसके द्वारा किया गया कार्यपथ पर निर्भर नहीं करता और गुरुत्वाकर्षण बल भी एक संरक्षी बल है। ठीक है, और लास्ट पॉइंट ये है कि स्थिर वैद्युत बल एक केंद्रीय बल है और गुरुत्वाकर्षण बल भी एक केंद्रीय बल है, अतः यह बल दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के अनुदिश कार्य करता है। ठीक है, तो इस तरीके से स्थिर वैद्युत बल और गुरुत्वाकर्षण बल की समानताएं और असमानताएं दोनों हमने बता दी हैं। आशा है ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.